ऐसा माना जाता है कि जो खिलाड़ी लंबे होते हैं वो ही क्रिकेट खेल सकते हैं, लेकिन हमने इस खेल में ऐसे खिलाड़ी देखे हैं जो छोटे कद के होने के बावजूद भी महान खिलाड़ी बने, बल्कि ऐसे खिलाड़ी लंबाई में काफी छोटे थे। हम भी आपके लिए लाए हैं ऐसे दस खिलाड़ी जिनकी लंबाई काफी कम थी। नंबर टेन Sachin Tendulkar, कद पाँच फुट पाँच इंच, दो सौ टेस्ट मैच में पंद्रह हजार नौ सौ इक्कीस रन, चार सौ तिरसठ वन डे मैचों में अठारह हजार चार सौ छब्बीस रन, वनडे में दोहरा शतक लगाने वाले पहले बल्लेबाज और न जाने कितने रिकॉर्ड क्रिकेट जगत के इस महान खिलाड़ी की कहानी बयां करते हैं। सचिन का कद बेशक कम था, लेकिन उन्होंने अपने समय के लंबे गेंदबाजों की खूब धुनाई करी थी। नंबर नाइन सुनील गावस्कर, कद पाँच फुट पाँच इंच, सुनील गावस्कर बैटिंग के महान दिग्गज रह चुके हैं। उन्होंने अपने टाइम में सबसे खतरनाक बॉलिंग अटैक झेला है। उन्होंने उस समय का सबसे खतरनाक बॉलिंग आक्रमण वेस्ट इंडीज की बॉलिंग का भी सामना किया था, वो भी बिना हेलमेट के। वेस्ट इंडीज के खिलाफ उनका औसत पैंसठ दशमलव चार पाँच का रहा। उन्होंने एक सीरीज में सबसे ज्यादा सात सौ चौहत्तर रन भी वेस्ट इंडीज के खिलाफ बनाए थे। नंबर एट टटिंडा ताइबू, कद पाँच फुट पाँच इंच, जिम्बाब्वे के विकेटकीपर टटिंडा ताइबू अपने कद को लेकर काफी चर्चा में रहे थे। ताइबू के नाम सबसे कम उम्र में टेस्ट कप्तान बनने का भी रिकॉर्ड है। बीस साल तीन सौ अट्ठावन दिन की उम्र में टटिंडा ताइबू जिम्बाब्वे की टेस्ट टीम के कप्तान बने थे। दो हज़ार बारह में उनतीस साल की उम्र में उन्होंने इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास ले लिया था। नंबर सेवन डेविड विलियम्स, कद पाँच फुट चार इंच, वेस्ट इंडीज के इस दाएं हाथ के विकेटकीपर और बल्लेबाज ने ग्यारह टेस्ट व छत्तीस एक दिवसीय मैच खेलकर लोगों को अपने खेल से हैरान कर दिया था। नंबर सिक्स एल्विन कालीचरण, कद पाँच फुट चार इंच, ये बाएं हाथ के बल्लेबाज और दाएं हाथ के बेहतरीन गेंदबाज थे। उन्हें सन उन्नीस सौ तिहत्तर में Wisden cricketer of the year का सम्मान मिला था। नंबर फाइव मोमिनुल हक, लंबाई पाँच फुट चार इंच। इनका जन्म उनतीस सितंबर उन्नीस सौ इक्यानवे में बांग्लादेश में हुआ था। इन्होंने श्रीलंका के खिलाफ अपना पहला टेस्ट मैच खेला था। इन्होंने सत्रह टेस्ट मैच में चौदह सौ छप्पन रन बनाए और छब्बीस वनडे मैचों में पाँच सौ तैंतालीस रन बनाए हैं। नंबर फोर गुंडप्पा विश्वनाथ, लंबाई पाँच फीट तीन इंच, गुंडप्पा विश्वनाथ सुनील गावस्कर के साले हैं। उनको प्यार से विशी कहते थे। उन्हें उनके स्क्वायर कट के लिए जाना जाता है। वो स्लिप के एक बेहतरीन फील्डर थे। उन्होंने इक्यानवे टेस्ट में तिरसठ कैच पकड़े थे। उन्होंने छह हज़ार अस्सी रन भी बनाए थे, जिनमें दो सौ बाईस उनका सर्वश्रेष्ठ स्कोर था। नंबर थ्री पार्थिव पटेल, लंबाई पाँच फीट तीन इंच, पार्थिव पटेल विकेटकीपर बल्लेबाज हैं। वो सबसे छोटी उम्र में टेस्ट खेलने वाले विकेटकीपर भी हैं। I P L में वो पांच अलग अलग टीम के लिए भी खेल चुके हैं और अब वो मुंबई इंडियंस के लिए खेलते हैं, जो उनकी छठी टीम है। इससे पहले वो Chennai Super Kings, Deccan Chargers, Kochi Tuskers, Sunrisers और रॉयल चैलेंजर के लिए खेल चुके हैं।
नंबर टू मुशफिकुर रहीम, कद पाँच फुट तीन इंच, वह वर्तमान बांग्लादेश टीम में सबसे छोटे कद के क्रिकेटर हैं। मुशफिकुर रहीम मध्यक्रम के एक बेहतरीन बल्लेबाज हैं। आमतौर पर चौथे क्रम पर बल्लेबाजी के लिए आने वाले रहीम बांग्लादेश बल्लेबाजी की धुरी के रूप में कार्य करते हैं। रहीम बांग्लादेश टीम के कप्तान भी रह चुके हैं। साल दो हज़ार पाँच में क्रिकेट में पदार्पण करने वाले रहीम के नाम टेस्ट क्रिकेट में दोहरा शतक भी दर्ज है। Number one Kruger van Wyk, कद चार फुट दस इंच, Kruger van Wyk इस लिस्ट को पूरा करते हैं और वो सबसे अंत में आते हैं क्योंकि वो सबसे छोटी लंबाई के हैं। वो क्रिकेट इतिहास में सबसे छोटे खिलाड़ी हैं। वो न्यूजीलैंड के विकेटकीपर बल्लेबाज थे। उनका जन्म साउथ अफ्रीका में हुआ था। उन्होंने अभी तक नौ टेस्ट और छप्पन टी बीस मैच खेले हैं। उन्होंने साउथ अफ्रीका, न्यूजीलैंड, स्कॉटलैंड और हॉलैंड में क्रिकेट खेला है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक जरूर करें। साथ ही आप अपने विचार हमें कमेंट करके बता सकते हैं। क्रिकेट से जुड़ी ऐसी ही दिलचस्प खबरों के लिए सब्सक्राइब और बेल का बटन जरूर दबाएं।